नमस्कार, दासीतामरी का स्वागत है सीतामरी में लाखों की चोरी पुलिक्स के नाक के नीचे होना काफी सर्मनाक और दुखदायक बात है और ये जो घटना होई है सीतामरी के प्रसिद बवन गामा के मुख्या के घर में चोरी हुआ है जो चोरी कल रात कोई है जिसमें लाखों की समपती चोर चुरा के ले गए है जहां से स्ठिक सौगज के दूरी में पुलिस स्टेशन भी है महसौल ओपी और यहां बागल बागल आप देख रहे हैं जो मार्केट है में रोड से लगा हुआ ये घर है और चलता फिरता मार्केट के बीच जो पटना बस स्टेंड बोला जाता है ये इलाका है और आप देख रहे हैं विसाल यहां पर बन रहे है भवन और यहां पर एक बड़ा मार्केट है आप देख सकते हैं जो सामने मकान दिख रहा है आपको वो मुख्या जी का मकान है मुन्ना जी मुख्या है उन्ही के घर में ये वारदात हुई है चलिए आपको हम रूबरू कराते हैं पूरी घटना से किस प्रकार ये घटना हुई है किस-किस प्रकार की चोड़िया की गई है क्या समपती का नुक्सान हुआ है इनको देखे यह जो जगा आपको दिख रहा है सामने का जगा यहां से चोर ने एंटरांस लिया है यह जगा है यहां पे आप निसान देख सकते हैं गौर से देखीएगा निसान दिखेगा आपको इस जगा से चोर सिरी लगाकर अंदर निकेज गटना है और बीच सरक के बगल में जो मेसाल ओपी के जस्ट बगल में ये घर दिख रहा है आपको इस घर में चोरी हुई है देख रहा है चारो तरफ बिखरे हुए समान अलमारी का ताला लौक खुला हुआ है और जैसे कि परिजन बता रहे हैं जो घर के लोग हैं से देख सकते हैं पूरी तरह से ये जो अलमारी है समान से भरा हुआ था और इसमें से कई समान गायब भी है और यहां का लौक तोड़ लिया गया है आप देख रहा है यह जो सामने परा हुआ डबा है यह पिस्टल के बंदूक के गोली का यह डबा है जहां से लगभग 25 ग घर जो इनका ग्रामिन पैतरिक आवास है वहां पिले गये थे देखे चारों तरब समान बिखरा हुआ है किस तरह चोर आता है और ठीक जो पुलीस के नाक के नीचे से लाखों का समान उरा करके ले जाता है आपको मैं अंदर का दिखाता हूं किस प्रकार समान बिखरा यहां से उपर के ओर जाता है और मैं आपको कुछ और चीज़े दिखाना चाहता हूं जो काफी महत्पुर्ण है इस पूरे घर में आज तक कभी चोरी नहीं हुई थी इस पूरे एडिया में 25 सालों से जो कहना है इन लोगों का यहां पे किसी प्रकार का चोरी नहीं हुआ आपको दिखाता हूं घर के अंदर ले जाता हूं गैस केटर का प्रयोक किया गया जैसा लग रहा है यहां से लौक तोरा गया है अब देख सकते हैं उसके बाद इस घर में प्रवेस कर यह देखिए आलमारी सामने का आलमारी खोल करके इसमें से हजारों की संपती ले गए हैं लाखों के संपती का चोरी हुआ है यहां इस रूम में भी चोर प्रवेस किया और यहां लगा हुआ LED चोर ले करके भाग उठे हैं साथी उन्होंने अलग अलग जो बेड है देखिए बेड किस तरह विखरा है इसको उठा कर भी उन्होंने देखने का प्रयास किया है कि कि क पुरा परा हुआ है देखिए यहां से कीमती घरी थी जो कॉस्मेटिक समान था महंगा महंगा अब देख रहे हैं किस तरह से चोर पूरी तरह से घर को तहस नहस करते हुए लाखों की चोरी को अंजाम दे गया है मैं आपको और कुछ जगा दिखाता हूँ देखिए यहां पे भी बिखरा हुआ समान बिखरी हुई अटेंचिया तुटे हुए अलमारी के ताले और खुले हुए गेट यह बात के साच्छ है कि किस तरह से जो भीशन चोरी हुई है इस घर में देखिए एक वेल इस्टेबलिस घर है यह और इसमें से लाखों का चोर होना कहीं ने कहीं पुलीस की आपसी सहमती से तो नहीं हुई बहुत बड़ा सवाल है और पुलीस के नाक के नीचे इतना बड़ा चोरी को अंजाम देना चोर के लिए काफी हिमत वाला चीज है देखिए आपको मैं नजारा दिखाता हूं मैं सौल ओपी कितना बगल में है अभी तुरत आपको मैं दिखाऊंगा और परिजन से बात भी करवाऊंगा मगर देखिए क्या सीतामरी का किस प्रकार का स्थिती हो गया है बेखौप अब राधी घुम रहे हैं बेखौप चोर गुम रहा है दिन दहारे लूट हत्या की वारदात हो रही है देखिए सामने मार्केट है जो कि इसके अपोजेट साइड मेसाल ओपी भी है और यहां पर बस स्टैंड क पटना बस स्टैंड साइत तमाम जो शितामरी के प्रक्याद्भा इलाके है जो पौस इलाका बोला जाता है यह सामने मस्दीज है और भी यह ज़ित अर्वेल के अर्वेदा दिन र आज से पहले कभी इस मौले में कभी हुई थी? अभी नहीं हुआ था, 35 साल में मेरे साथ पहला घपना है. सार तो क्या-क्या नुक्सान आपको हुआ है, क्या-क्या चोड़ी हुई है आपके अंदाज से? अभी तो यह घंटा पहले हम गाउं से आये ही हैं, लेकिन समान जो भी घर में था, बेसके चिल्टी सी, उस सारा का सारा जो है चोरी हो गया, आप देखेंगे, कैस था 45,000 रुपिया, उस जो है चिकी कायब हो चुका, समझे कि पूरा का पूरा जो है चिकी हमारा समग परूरी सार क्या लगता है सार जैसे क्या आप इलाके के प्रस्तिध लोग हैं, क्या आपको लगता है कि किसी प्रकार की दुस्मनी या किसी प्रकार का एड़सा से क्या या चोरी को अंजाम दिया गया गया तो केवल और केवल मुझे लगता है इसके पीछे एक ही चीज था जो लाखों की समान उराने की सोच है और पुलीस की मिली भगत यह एक बड़ा कारण हो सकता है यहां पर आ आपके पास कोई ऐसा आकलन अभी तक हुआ है गया तो यह जो लोग है अभी अभी इनको सुचना मिला है ततकाल सुचना मिलते ही बताईए सीता मरी का एक ऐसा जगा जहां पे बगल में लाखों लोगों का मुझे लगता है पूरे दिन में आना जाना है परते एक धंटा चारों लोग आते जाते हैं इस रोड से सीता मरी मैसल चौक के समीप और जो गुमती है उसको जोडने वाला प्रमुख मार्ग है यहां से भिठा मोर परिहार सुनबरसा सहित अन्य सभी जगों के गारिया जाती है देकि लंबे-लंबे कतार लग जाते हैं जाम किस प्रकार य और फिर भी यह चोडी एक बहुत बड़ा विस्ता worrying है सीता मरी जिला प्रसास संके लिए उसके पीछे जो चोड है उनकी तलास पुलीस कर पाती है क्या सरगर्मी से पुलीस को अप्राइदियों का तलास है या फिर उन्हीं के मिली भगत से इस प्रकार के घटनाओं को अंजाम दिया गया है पूरे रिपोर्ट को मैं लगातार आप तक दिखाता रहूंगा पहुंचाता रहूंगा आगे की भी जो अपडेट्स होंगी इस पूरे घटना की उसको अभी पहुंचाऊंगा अभी महसा लोपी से कुछ लोग आ करके यहां आकलन भी कर है अभी तक नहीं हो पाया है पूरे घटना को अभी अनसंधान करने के द्रिश्टिकों से महसा लोपी के जो प्रवारी हैं वो बता रहे हैं लेकिन जो पूरे घटना में किस प्रकार की खोज परताल होती है इसके अपडेट्स में आप तक लागातार पहुंचाता अब देखते रहें दसीता मर्धी हिमान सोजा के साथ दन्यवाद